Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं कक्षा आठवीं के खंड आ का कंप्लीट सोल्यूशन वीडियो में। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। तो वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हमारे यहाँ पर विषय है गणित और जो परीक्षा का नाम है प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22। तो उसका हम कंप्लीट सोल्यूशन देखने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना विद्यार्थी मतलब जो आपका नाम है वो पूरा भरना है। यहाँ पर पिताजी के नाम और यहाँ पर शाला का नाम, शाला मतलब स्कूल जिसमें आप पढ़ते हैं। इसमें कक्षा भरनी है अपनी। इसके बाद हमें यहाँ पर और कुछ नहीं भरना है। यहाँ पर ये शिक्षक का काम है भरना है यहाँ पर, तो इसको आप नहीं भरेंगे। इसके बाद हमें यहाँ पर करना है, तो ये हमारा यहाँ से कार्य स्टार्ट होता है आपका खंड आ का। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है माइनस आठ को यदि माइनस एक से गुणा करते हैं तो माइनस माइनस आपका प्लस हो जाता है, तो माइनस के नहीं आएंगे उत्तर, प्लस के उत्तर होगा आठ। ठीक, अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, इसमें व्युत्क्रम का गुणा करना है, यानी पाँच बटे यहाँ पर दिया गया है पाँच बटे नौ, पाँच बटे नौ को कितने से करना है, तीन बटा पाँच के व्युत्क्रम से। व्युत्क्रम मतलब होता है पलट दिया जाता है। इसको गुणा कर देंगे तो पाँच का पाँच में होगा तो पच्चीस और तीन का नौ इसमें हो जाएगा नौ में तो सत्ताईस हो जाएगा, तो पच्चीस बटे सत्ताईस। इसका आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर, इसको भी ध्यान से समझ लीजिए क्योंकि ये अगले पेपरों में आ सकता है आपका, तो उसमें आप गलत नहीं करेंगे इसे। इसमें क्या दिया गया है, इसमें जिस भी घात, किसी की भी घात जीरो लगी होती है तो उसका मतलब एक होता है। तो यहाँ पर एक लिखेंगे प्लस यहाँ पर एक लिखेंगे, इसके बाद इसका भी मतलब एक होगा, तो इनको एक और एक को जोड़ देंगे तो दो, और दो में करेंगे एक का गुणा तो कितना आ जाएगा हमारा दो। तो इसका आंसर कितना निकल के आ रहा है, दो निकल के आ रहा है सी। अगला क्वेश्चन दिया गया है, बटे में यदि एक सी संख्या होती है तो ऊपर के डायरेक्ट घट जाते हैं, तो आठ में से पाँच जाएंगे तो कितने बचेंगे आपके, आठ में से पाँच जाएंगे तो तीन एक्स बचेगा, तीन से काट देंगे तीन एकम तीन, तीन का नौ, तो एक्स बटा कितना आ जाएगा हमारा थ्री। अच्छे समझते चलिए क्योंकि एग्जाम में आ सकते हैं कभी भी। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, न्यून कोण मतलब संपूरक कोण बोलते हैं। तो संपूरक मतलब होता है एक पूरक कोण होता है और एक संपूरक होता है। तो संपूरक ध्यान रखना, संपूरक क्या होता है आपका 180 डिग्री, और पूरक कोण कितना होता है आपका न्यून कोण, पूरक कोण कितना होता है 90 डिग्री। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना। तो इसका क्या निकलने वाला है आपको, न्यून कोण मतलब 90 डिग्री से कम, तो इसका आंसर निकल आएगा अधिक कोण। ठीक है, अधिक कोण हो जाएगा क्योंकि हमें संपूरक बनाना है, तो न्यून कोण को और अधिक कोण को जोड़े तभी ही संपूरक बनेगा हमारा कोण। तो इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा, अधिक कोण। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, त्रिभुज के सभी कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो 180 डिग्री होता है, तो इसमें दो कोण दिए गए हैं, एक यहाँ पर दिया गया है, एक यहाँ पर दिया गया है, तो ये दो कोणों के माप दिए गए हैं। तो यहाँ पर आपका इसका आंसर कितना रह जाएगा शेषफल, इनको जोड़ दीजिएगा और 180 में से घटा दीजिएगा, जितना आपका बचेगा तो वो आपका आंसर आने वाला है कितना, ए यहाँ पर 81। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, इसमें ध्यान रखना दो त्रिभुज बनाएंगे आप, दो त्रिभुजों में आप समझा देता हूँ मैं, यहाँ पर एक त्रिभुज बनेगा आपका ए बी सी, यानी ए बी और सी, एक बनेगा पी क्यू और आर, ठीक है, यहाँ पर पी क्यू आर ये त्रिभुज बनेंगे दो। इसमें देख लीजिए ए बी के साथ में कौन सी भुजा है, यहाँ पर ये ए बी बता रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर तो ए बी के यहाँ से देख लीजिए पहले दो त्रिभुज यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर जो पी क्यू आर था तो यहाँ पर देख लीजिए ए बी, ए बी के साथ में कौन सी भुजा मिल रही है हमें, पी क्यू, तो पी क्यू होगा। क्या होगा आंसर इसका, पी क्यू। और अगर बी सी के पूछे तो बी सी में क्या होगा आपका यहाँ पर क्यू आर, और ए सी में पूछे तो क्या होगा पी आर, ठीक है। लेकिन हमसे पूछा यहाँ पर ए बी के संगत पूछा तो ए बी की संगत क्या है, पी क्यू, तो किसमें है आंसर जी, ए में निकल आएगा, ठीक है। ये हमारे किसमें दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए पर। अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, इसमें हमें निकालनी है माध्यिका। माध्यिका मतलब क्या होती है, डायरेक्ट ही निकाल देते हैं इसका, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, तो यहाँ पर आपका निकल के आ रहा है यहाँ पर छत्तीस, कितना निकल के आ रहा है, छत्तीस आंसर हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर किसमें दिया गया है, बी में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा यहाँ पर, अगला क्वेश्चन दिया था यहाँ पर, ठीक है, ये दिया गया है अगला क्वेश्चन नौवां, तो नौवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है प्रतिशत में बदलिए, तो प्रतिशत में बदलने का यहाँ पर इसे प्रतिशत में बदलना है और यहाँ ये इसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करना है। तो मैंने सबके इस एक साथ में आंसर लिख दिए हैं, अच्छे से आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। ये आपका ग्यारहवां क्वेश्चन है और ये बारहवां क्वेश्चन, ये तेरहवां क्वेश्चन आपका, और यहाँ पर ये चौदहवां क्वेश्चन दिया गया है। चौदह क्वेश्चन के बाद ये हमारा पंद्रहवां क्वेश्चन है यहाँ पर, और ये यहाँ पर सोलह क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर, ठीक है। तो इनके आंसर देख लीजिए किस प्रकार से करना है यहाँ पर। तो हमारे क्वेश्चन यहाँ पर लगे हुए हैं, ये नौवां क्वेश्चन का आंसर है, ऊपर से अच्छे देखते चलिए। ये क्वेश्चन नंबर नौ के आंसर इसी प्रकार से करना है आपको। और ये क्वेश्चन नंबर आपका दस, दस हो जाएगा यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर ये सौ बटे नौ लिखा है, इसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट, तो इसका मतलब ही यही होगा, ठीक है, सौ बटे नौ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या दिया है, ग्यारहवें का, तो ग्यारहवां पे यहाँ देख लीजिए आप, ठीक है, ये ग्यारहवां दिया गया है। ग्यारहवें का एक किलो बराबर होता है एक हज़ार, तो पच्चीस किलो बराबर होगा हमारा पच्चीस हज़ार ग्राम। बस इसको अनुपात निकाल देंगे तो काट देंगे तो ये हमारा ये पाँच सौ बटा सात बचेगा, तो अनुपात में इसको लिख देते हैं। तो पाँच सौ अनुपात कितना है यहाँ पर, ये पाँच सौ अनुपात सात, ठीक। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये दिया गया है बारहवां, तो बारहवें में हमें पहले जोड़ना था तो ये जोड़ दिया है, और फिर इसे घटाना था ये घटा दिया। ये माइनस का चिन्ह होने के कारण इसके आगे तो ये अंदर के चिन्ह बदल जाते हैं, तो यहाँ से बदल दिया जाएगा, ये कट जाएंगे हमारी, माइनस प्लस वाली संख्या कट जाती है, तो यहाँ पर माइनस का बारह बचा, यहाँ पर प्लस का इलेवन, तो ये इसका आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, तेरहवां, तो इसके समतुल्य भिन्न लिखी थी, तो ये लिखा हुआ है यहाँ पर। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन चौदह दिया है, यहाँ पर वर्ग का परिमाप दिया था, ये चार ए लिखी है, ए को बोलते हैं भुजा, ठीक है, यहाँ पर फोर ए लिखा है, ए बराबर करोगे चार बटे में आ जाएंगे, चार से कट जाएगा तो कितना नब्बे आ जाएगा। वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र होता है भुजा की घात दो, ठीक है, यानी बर, इसका वर्ग निकालना है, ठीक है, तो यहाँ पर वर्ग कर देंगे तो कितना हो जाएगा एट्टी वन, ठीक है, डबल ज़ीरो। अगला यहाँ पर ये कुछ नहीं लिखा है, यहाँ पर ये कुछ नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन पंद्रहवां ये दिया है यहाँ पर, एक दिन में कोई व्यक्ति एक घंटे पैंतालीस मिनट, ये कैसा लिखा हुआ था आपका, इस प्रकार से लिखा हुआ था, एक सही तीन बटा चार, इसको करेंगे तो ये तो हो जाएगा आगे का एक घंटा, और इसे पढ़ते हैं मिनट, तो इसको मिनट पढ़ते हैं, एक घंटे बदला है, इसे बदल देंगे अपन, साठ से गुणा कर देंगे तो चार से काटेंगे कितनी बार कटेगा, पंद्रह बार, पंद्रह का और तीन के बीच में लगा है गुणा का चिन्ह, तो कितना हो जाएगा ये आगे का तो एक घंटा है ये, ठीक है, और इसके बाद ये कितने हो जाएगा पंद्रह तीन पैंतालीस मिनट, इस प्रकार से मैंने इसे निकाला है, ठीक। इसके बाद क्या है इसमें देख लीजिए, इसका करेंगे गुणा यहाँ पर, तो इसका गुणा करने के बाद यहाँ पर हमें निकलेगा एक, यहाँ पर निकला है कितना, यहाँ पर निकलेगा आपका, यहाँ पर आठ घंटे गुणा करने पर वो सत्तर मिनट, ठीक है, आठ घंटे और सत्तर मिनट निकलेगा, ठीक है। यहाँ पर तो आप जानते हैं कि सत्तर मिनट नहीं होते हैं घड़ी में, ठीक है, तो मिनट का एक यहाँ से छः घंटे साठ मिनट का एक घंटा हो जाएगा, तो यहाँ से निकल आएंगे, एक इधर निकल आएगा, तो यहाँ पर सत्तर में से कितने बचेंगे टोटल हमारे पास दस मिनट, ठीक है, तो इसलिए ये आंसर आ चुका है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, ये हमारे संगत निकाल लेते हैं इसमें, तो इसमें देख लीजिए ये हमारे पहले का आंसर है, दूसरे का, तीसरे का और ये चौथे का, तो अच्छे से लिख लीजिएगा कॉपी में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।